जेसिका लाल मर्डर केस, जो एक हज़ार नौ सौ निन्यानवे में सामने आया, भारतीय आपराधिक न्याय प्रणाली और अक्सर न्याय में बाधा डालने वाली शक्ति की गतिशीलता के सामने आने वाली चुनौतियों की याद दिलाता है। इस मामले ने राष्ट्रीय ध्यान आकर्षित किया, सार्वजनिक आक्रोश को उकसाया और भ्रष्टाचार, गवाहों को डराने, धमकाने और मुकदमों की निष्पक्षता के बारे में महत्वपूर्ण चर्चाएँ शुरू की। उनतीस अप्रैल एक हज़ार नौ सौ निन्यानवे की रात जेसिका लाल, एक युवा मॉडल और बारटेंडर, दिल्ली के एक लोकप्रिय रेस्तरां टैमरिंड कोर्ट में एक भीड़ भरी सामाजिक सभा में काम कर रही थी। एक विवाद तब हुआ जब प्रभावशाली राजनेता विनोद शर्मा के पुत्र मनु शर्मा ने बार बंद होने के बावजूद पेय की मांग की। जेसिका लाल ने रेस्टोरेंट की नीति का पालन करते हुए उसे सर्व करने से मना कर दिया। जवाब में शर्मा ने हकदारी और गुस्से का प्रदर्शन करते हुए कथित तौर पर एक बंदूक निकाली और कई गवाहों के सामने जेसिका लाल को गोली मार दी। फायरिंग के बाद से दहशत और दहशत का माहौल व्याप्त हो गया है। आरोपी मनु शर्मा को अपने प्रभावशाली परिवार का समर्थन और संरक्षण प्राप्त था। गवाहों को अत्यधिक दबाव और धमकियों का सामना करना पड़ा, जिसके कारण मामले का शुरुआती पतन हुआ। आश्चर्यजनक रूप से पहले परीक्षण के दौरान महत्वपूर्ण चश्मदीदों ने अपने बयान बदल दिए या शत्रुतापूर्ण हो गए, उनके कार्यों को डर या जबरदस्ती के लिए जिम्मेदार ठहराया। फरवरी 2006 में मनु शर्मा के बरी होने से पूरे देश में स्तब्ध हो गए, जिसने कानूनी प्रणाली के भीतर गहरे मुद्दों को उजागर किया। यह फैसला उस दंड मुक्ति का प्रतीक है जिसका प्रभावशाली व्यक्ति अक्सर आनंद लेते थे, न्याय में जनता के विश्वास को मिटाते हुए और भारत में प्रचलित सामाजिक विषमताओं को और उजागर करते हुए। हालांकि इस फैसले ने एक महत्वपूर्ण मोड़ के रूप में भी काम किया जिसने जनता के गुस्से और न्याय की मांग को बढ़ाया। मीडिया की सक्रियता और सार्वजनिक आक्रोश से प्रेरित होकर इस मामले पर दोबारा गौर किया गया और फिर से सुनवाई का आदेश दिया गया। पत्रकारों, एक्टिविस्टों और जनता के अथक प्रयासों ने न्याय व्यवस्था की नाकामी को सुधारने के लिए कानूनी व्यवस्था पर भारी दबाव डाला। 2006 में फिर से मुकदमा शुरू हुआ और अभियोजन पक्ष ने जीवित गवाहों की मदद से एक मजबूत मामला पेश किया जिन्होंने बहादुरी से अपने डर पर काबू पाया। आखिरकार दिसंबर 2006 में मनु शर्मा को दोषी पाया गया और दिल्ली उच्च न्यायालय ने आजीवन कारावास की सजा सुनाई। इस फैसले से जेसिका लाल के परिवार और पूरे देश को राहत मिली है। इस मामले ने भारतीय न्याय प्रणाली की खामियों को उजागर किया, सत्ता के प्रभाव, भ्रष्टाचार और गवाह संरक्षण के बारे में प्रासंगिक सवाल उठाए। जेसिका लाल मर्डर केस ने न्यायिक सुधारों की आवश्यकता पर एक राष्ट्रव्यापी बहस छेड़ दी। इसने कानूनी कार्यवाही में राजनीतिक शक्ति और धन के प्रभाव का मुकाबला करने के लिए गवाह सुरक्षा कार्यक्रमों और तंत्र के कार्यान्वयन के महत्व को रेखांकित किया। मामले के बाद जनता के दबाव ने न्यायपालिका की निष्पक्षता और जवाबदेही पर चर्चा को प्रेरित किया, जिससे इन प्रणालीगत चुनौतियों को दूर करने पर नए सिरे से ध्यान केंद्रित किया गया।
मुकदमे के बाद के वर्षों में जेसिका लाल मर्डर केस ने भारतीय समाज पर स्थायी प्रभाव छोड़ा है। इसने प्रभावशाली व्यक्तियों द्वारा किए गए अपराधों के पीड़ितों द्वारा सामना किए गए न्याय के संघर्ष के एक शक्तिशाली अनुस्मारक के रूप में कार्य किया है। मामले ने कानून के समक्ष पारदर्शिता, निष्पक्षता और समानता की मांग करने वाले आंदोलनों को प्रेरित किया है। यह प्रणाली की अपर्याप्तताओं को उजागर करने और अपराधियों को जवाबदेह ठहराने में मीडिया और सार्वजनिक सक्रियता द्वारा निभाई गई महत्वपूर्ण भूमिका पर भी जोर देता है। जेसिका लाल मर्डर केस भारत के कानूनी इतिहास में एक महत्वपूर्ण अध्याय बना हुआ है। ये एक निष्पक्ष और निष्पक्ष न्याय प्रणाली सुनिश्चित करने के लिए निरंतर प्रयासों की आवश्यकता पर प्रकाश डालता है, जहां सच्चाई और न्याय की खोज पर शक्ति और प्रभाव का कोई प्रभाव नहीं होता है। यह मामला पीड़ितों के अधिकारों की रक्षा करने और सभी के लिए न्याय के सिद्धांतों को कायम रखने की सामूहिक जिम्मेदारी की याद दिलाता है।